Hello hello hello, welcome to another video on SQL. दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में LeetCode के SQL प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। हमारे सामने एक क्वेश्चन है, find total investment in 2016 using SQL. हमें SQL की मदद से टोटल इन्वेस्टमेंट बताना है 2016 में। हमारे सामने एक टेबल है जिसका नाम है इंश्योरेंस। इस टेबल में पांच कॉलम है, पी आई डी मतलब policy holder I D, T I V 2015 मतलब टोटल इन्वेस्टमेंट इन 2015, नेक्स्ट है टोटल इन्वेस्टमेंट इन 2016 और फिर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। हमें इन्वेस्टमेंट निकालना है हमारा 2016 में, तो उसके लिए हमें इस कॉलम को सम तो करना है, पर एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि हमें उन सब पॉलिसी होल्डर्स को निकालना है जो पहला कि उनका 2015 का जो इन्वेस्टमेंट है वो मैच करे दूसरे पॉलिसी होल्डर से, सेकंड वो एक यूनिक सिटी में होना चाहिए। तो ये हमारी दो कंडीशन है। इसको हम अच्छे से समझें डेटा के थ्रू। तो हमारे पास चार पॉलिसी होल्डर के डेटा है, उसमें अगर हम ये देखें तो फर्स्ट पॉलिसी होल्डर ने इन्वेस्ट किया है टेन रुपीज़ इन 2015 में, तो ये जो अमाउंट है ये मैच करना चाहिए दूसरे से, तो ये कर रहा है मैच, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। अगर हम सेकंड देखें तो 20 20 मैच कर रहा है, नहीं कर रहा, तो वो हो जाएगा रिजेक्ट। उसी तरह से 30 और 40 भी सिलेक्ट हो जाएगा क्योंकि वो 10 ही है जो कि ऑलरेडी है। तो हमारे सामने हो गए तीन policy holder select, 1, 3 and 4। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है कि, और सॉरी सेकंड कंडीशन क्या है कि वो अपने दूसरे सिटीज़ में रहने चाहिए, मतलब कि उनका जो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का जो पेयर है वो होना चाहिए यूनिक। तो यहाँ पर तो ये जो पेयर है ये हो गया कॉमन, तो उस कारण से 3 भी हो गया रिजेक्ट, तो बचा 1 एंड 4। अब ये 1 एंड 4 को हमें ये वैल्यू और ये वैल्यू को सम करना है क्योंकि हम देख रहे हैं टोटल इन्वेस्टमेंट इन 2016, तो टी आई वी 2016 को ऐड करना है। तो 5 प्लस 40 हो गया हमारा 45। अब यही चीज़ हमें SQL पे करनी, तो हम चलते हैं हमारे oracle SQL पे। इसको हम रन करेंगे तो हमारे पास बिलो टेबल आएगी जो अभी हमने देखी। अब उसमें हमें वेयर कंडीशन डालनी है। वेयर कंडीशन पहली वाली कौन सी होगी कि 2015 में जो इन्वेस्टमेंट किया है वो यूनिक नहीं होना चाहिए, मतलब वो एक से ज़्यादा होना चाहिए। तो उसके लिए सिलेक्ट 2015 और ये काउंट होना चाहिए बेसिकली, तो count of 2015 from insurance.
where B dot 2015 equal to A dot 2015. This should be greater than 1, क्योंकि हम यूनिक नहीं चाह रहे, क्योंकि यहाँ पर लिखा भी वन और मोर पॉलिसी होल्डर्स। तो अगर मैं इसको रन करूँ तो इनवैलिड स्टेटमेंट आ रहा है। हाँ, ओके, तो ये हो गया हमारा सिलेक्ट। नाउ एक और कंडीशन क्या है हमारी कि वो यूनिक सिटी में होना चाहिए, तो मैं इसके लिए लिख रहा हूँ एंड अगेन सिलेक्ट। अब सिटी को कैसे करेंगे हम, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को हम कर देंगे कॉन्कैटिनेट। तो select count of B dot latitude B dot longitude from insurance B where latitude और लॉन्गिट्यूड को, लॉन्गिट्यूड में एक्चुअली एल ओ एन होगा, इक्वल टू ये ए की जगह हो जाएगा, बी की जगह हो जाएगा ए, कैप्स लॉक हटा दो, and this should be equal to 1। अब मैं इसको रन करूं तो अब मेरे पास ये डेटा बचा। तो अब मेरे को करेक्ट रिकॉर्ड्स आ गए। अब मेरे को क्या चाहिए, सम चाहिए, तो सम ऑफ 2016, तो टी आई वी अंडरस्कोर 2016, और इस कॉलम का नाम भी मैं टी आई वी रख देता हूँ। परफेक्ट, तो ये मेरे को मिल गया मेरा सोल्यूशन। आई होप आपको ये समझ में आया हो। अगर आप ये कंडीशन का आसानी से समझ लोगे तो फिर आप आराम से क्वेरी बना भी सकते हो। आई होप आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you for watching, bye bye.